प्रोटीन से आप क्या समझते हैं? प्रोटीन किसे कहते हैं? कार्बन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन तथा नाइट्रोजन के यौगिकों से निर्माण होता है प्रोटीन का। यदि आपसे प्रोटीन के बारे में पूछा जाए तो आप बताएँगे कार्बन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन और नाइट्रोजन से मिलकर प्रोटीन का निर्माण होता है। कुछ प्रोटीन फास्फोरस और सल्फर में भी पाए जाते हैं। याद रखिएगा, कुछ प्रोटीन ऐसे भी होते हैं जो फास्फोरस और सल्फर में भी मौजूद होते हैं। यह वनस्पतियों तथा जंतुओं में पाए जाते हैं। प्रोटीन एमिनो अम्ल के बहुलक होते हैं। एक नंबर के लिए इंपॉर्टेंट है, प्रोटीन जो है वो एमिनो अम्ल के बहुलक के रूप में जाने जाते हैं। प्रोटीन के मुख्य स्रोत के रूप में दूध, दही, दालें, मटर, अंडा इत्यादि को शामिल किया जाता है। ये दूध, दही, मटर, दालें, अंडा, चिकन, ये सारी जो चीजें हैं ना, इसमें भरपूर मात्रा में प्रोटीन पाया जाता है। अब हम कुछ प्रोटीन के प्रकार के बारे में आपको बता देते हैं। पहला है रेशेदार प्रोटीन। अब ये प्रोटीन जो है वो पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाओं के समानांतर रूप से बने होते हैं और जल में अविलय होते हैं। जल में ये घुलते नहीं है। उदाहरण के लिए बाल, नाखून में पाए जाने वाले केराटिन। अब ये केराटिन जो है वो जल में नहीं घुलता है और ये रेशेदार प्रोटीन के अंतर्गत आते हैं। दूसरा है गोलिकाकार प्रोटीन। ये प्रोटीन गोल आकृति के होते हैं और जल में विलय होते हैं, जल में ये घुल जाते हैं। उदाहरण के लिए हार्मोन्स और एंटीबॉडीज, ये जो है वो गोलिकाकार प्रोटीन के अंतर्गत आते हैं। प्रोटीन के मुख्य कार्य की अगर हम बात करें, मुख्य काम की अगर हम बात करें तो शरीर की संरचना में प्रोटीन काफी महत्वपूर्ण है, इंसान के वृद्धि के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। एंजाइम और हार्मोन्स का संश्लेषण, रक्त के पीएच को नियंत्रित करना और प्रतिरक्षा प्रणाली में भाग लेना, प्रोटीन, ये सब जो है वो प्रोटीन के कार्यों के रूप में जाना जाता है। प्रोटीन की यदि कमी हो जाए किसी भी व्यक्ति या जंतु के शरीर के अंदर तो कई प्रकार के रोग भी उत्पन्न होने लगते हैं, कई प्रकार की बीमारी भी उत्पन्न होने लगता है। इसीलिए डॉक्टर्स भी सलाह देते हैं कि आपको संतुलित आहार लेना चाहिए और संतुलित आहार के अंदर प्रोटीन का सेवन काफी महत्वपूर्ण माना जाता है।